प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel Academia Ambala में स्वागत है। आज हम पर्यायवाची शब्दों के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं। दिए गए वाक्यों को ध्यान से देखें। यह एक पेड़ है, यह एक वृक्ष है। पहले वाक्य में दिया गया शब्द पेड़ और दूसरे वाक्य में दिया गया शब्द वृक्ष, दोनों का अर्थ एक ही है। अगला उदाहरण, बारिश हो रही है, वर्षा हो रही है। दोनों वाक्यों में आए शब्द बारिश और वर्षा दोनों का अर्थ एक ही है। इन उदाहरणों में एक ही अर्थ को बताने वाले अलग-अलग शब्द दिए गए हैं। समान अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द या समान अर्थी शब्द कहा जाता है। जैसे पेड़ और वृक्ष का अर्थ एक है, बारिश और वर्षा का अर्थ एक है। आइए पर्यायवाची की परिभाषा देखें। जिन शब्दों के अर्थ में समानता होती है उन्हें समान अर्थक या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। हम पर्यायवाची शब्दों के कुछ और उदाहरण देखेंगे, जैसे सूर्य। सूर्य को हम रवि, दिनकर, आदित्य नामों से जानते हैं। इस प्रकार सूर्य के पर्यायवाची हुए रवि, दिनकर, आदित्य। आँख। आँख को लोचन, नयन, चक्षु भी कहा जाता है। इस प्रकार ये सभी इसके पर्यायवाची शब्द हुए। स्त्री। स्त्री अर्थात महिला, इसे हम महिला, नारी, औरत कई नामों से पुकारते हैं। तो स्त्री के पर्यायवाची शब्द हुए महिला, औरत, नारी, क्योंकि इन सब का अर्थ एक ही है। चंद्रमा। चंद्रमा को हम चांद, इंदु, शशि नाम से पुकारते हैं। इस प्रकार चांद, इंदु, शशि ये सब चंद्रमा के पर्यायवाची हुए। आग। आग को ज्वाला, पावक, अग्नि भी कहते हैं। इस प्रकार आग के पर्यायवाची हुए ज्वाला, पावक, अग्नि। वृक्ष। वृक्ष वृक्ष को हम पेड़, तरु, विटप भी कहते हैं। इस प्रकार ये सभी वृक्ष के पर्यायवाची हुए। बादल। बादल को जलधर, घन, मेघ के नाम से भी पुकारा जाता है। इस प्रकार बादल के पर्यायवाची हुए जलधर, घन, मेघ।
पक्षी। पक्षी को पंछी, विहग, खग नामों से पुकारा जाता है। इन सभी शब्दों का अर्थ एक ही है, पक्षी। इस प्रकार पक्षी के पर्यायवाची हुए पंछी, विहग, खग। फूल। फूल को हम कुसुम, पुष्प, सुमन भी कहते हैं। इस प्रकार ये सभी फूल के पर्यायवाची शब्द हैं। पहाड़। पहाड़ को शैल, पर्वत, गिरी भी कहा जाता है। इस प्रकार शैल, पर्वत, गिरी जो हैं वह पहाड़ के पर्यायवाची शब्द हैं। हाथी। हाथी को गज, हस्ती, कुंजर इन नामों से भी पुकारा जाता है। इन सभी का अर्थ हाथी होता है। इस प्रकार गज, हस्ती और कुंजर जो हैं वे हाथी के पर्यायवाची शब्द हैं। शेर। शेर के पर्यायवाची शब्द केसरी, सिंह और वनराज हैं। आइए पर्यायवाची शब्दों के कुछ और उदाहरण देख लें। आकाश के पर्यायवाची हैं अंबर, गगन, नभ। कमल के पर्यायवाची नीरज, जलज, वारिज। पुत्र के पर्यायवाची सुत, तनय, बेटा। रात के पर्यायवाची रात्रि, निशा, रजनी। देवता के पर्यायवाची हैं देव, सुर, अमर। जंगल के पर्यायवाची हैं वन, आरण्य, कानन। सांप के पर्यायवाची हैं सर्प, नाग, भुजंग। बंदर के पर्यायवाची हैं कपि, वानर, हरि। हिरन के पर्यायवाची हैं मृग, हरिन, कुरंग। नदी के पर्यायवाची हैं सरिता, तटनी, तरंगिनी। हाथ के पर्यायवाची हैं हस्त, कर, पानी। इस तरह हमने कई सारे उदाहरण पर्यायवाची के देखे। आशा करती हूँ बच्चों आप सबको पर्यायवाची शब्द समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।